Welcome everyone. इस वीडियो में मैं आपको भिन्नों का गुणा करना और काटना बताऊंगा बिल्कुल आसान तरीके से। यदि इससे पहले आपको भिन्नों का गुणा करने में और काटने में कोई प्रॉब्लम होता था, डाउट होता था, तो वो आपके सारे डाउट दूर हो जाएंगे। और इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट से सिखाऊंगा। यदि आप एक बार बेसिक समझ गए तो फिर उसके बाद जो है आप आसानी से बहुत जल्दी भिन्नों को हल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं भिन्न होता क्या है। तो भिन्न होता है उसको हम अंश, ऊपर वाले हिस्से को अंश बोलते हैं और नीचे वाले हिस्से को हर बोलते हैं। जैसे कोई भिन्न है हमारे पास तीन बटा चार, तो ये तीन क्या हो जाएगा इसमें, ये अंश हो जाएगा और ये हर हो जाएगा। अब जो कॉन्सेप्ट है आपका, वो कॉन्सेप्ट बिल्कुल सिंपल है कि हम जब गुणा करेंगे तो अंश का अंश से करेंगे और हर का हर से करेंगे। जैसे हमारे पास भिन्न दी होती हैं ए बटे बी, सी बटे डी, ई बटे एफ, और हमें इनका गुणा करना है। तो ये जो एरो है इससे आप समझ लें कि ऊपर का गुणा ऊपर से और नीचे का गुणा नीचे से, तो हमें क्या मिल जाता है, A into C into E, B into D into F, ऐसा मिल जाएगा। और यदि कुछ कट रहा होगा, कुछ कॉमन होगा, किसी संख्या से ऊपर और नीचे का कट रहा है संख्या, अंश और हर, तो उसको हम काट देंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं जो वीडियो आगे अपलोड करता हूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इस वीडियो को देखने के बाद कोई डाउट नहीं रहेगा आपके पास, बिल्कुल आसानी से आप भिन्नों को काटना और गुणा करना सीख जाएंगे। जैसे ये क्वेश्चन दिया हुआ है सात बटा ग्यारह गुणा तैंतीस बटा चौदह, इसको हमें हल करना है। तो हम लिख लेते हैं सात बटा ग्यारह गुणा तैंतीस बटा चौदह। तो हम क्या करेंगे, इसको लिख लेते हैं। पहले मैं आपको समझाने के लिए इसको ऐसे लिख लेता हूँ, हर का गुणा हर से, तो सात गुणा तैंतीस हो जाएगा, बटा में कितना हो जाएगा, ग्यारह गुणा चौदह। तो अब क्या करेंगे, आप इसको काट लेंगे। यदि ये कट रहा है, ये तैंतीस है, तो क्या हो जाएगा, ये सात का पहाड़ा जब हम दो बार पढ़ेंगे तो हमें एक बार पढ़ेंगे तो सात और दो बार पढ़ेंगे तो चौदह, तो यहाँ दो हो जाएगा। ऐसे ही ग्यारह का पहाड़ा हम तीन बार पढ़ेंगे तो कितना मिल जाएगा, तैंतीस, और एक बार यहाँ पर एक, तो एक का गुणा तीन से होगा तो तीन मिल जाएगा और एक का गुणा दो से होगा तो दो मिल जाएगा। तो ये भिन्न को हमने क्या कर लिया, हल कर लिया। कितना मिल गया हमें, तीन बटे दो। बिल्कुल आसान कॉन्सेप्ट है, बिल्कुल आसान तरीका है। आपको हर का गुणा हर से करना है और अंश का गुणा आपको अंश से करना है।
अब आपको यदि आप इसको कॉन्सेप्ट को समझ चुके हैं तो आपको इतना करने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपको multiplication करने के लिए बोला गया है और भिन्न दी हुई हैं, गुणा करने के लिए बोला गया है, तो आपको इतना आगे जाने का ज़रूरत नहीं है। मैंने बिल्कुल बेसिक से बताया है, आप यहीं पे इनको सीधा काट सकते हैं। मैं अगले क्वेश्चन के ज़रिए बताता हूँ और आसान तरीके से, यदि आप ये समझ चुके हैं। अगला क्वेश्चन है तीन बटा चार गुणा आठ बटा सात गुणा सात बटा छः। तो मैं सबसे पहले इसको लिख देता हूँ, तीन बटा चार गुणा आठ बटा सात गुणा सात बटा छः। अब हम क्या करेंगे, इसको यहीं से काट देते हैं। तो ये देखिए चार का पहाड़ा दो बार हम पढ़ेंगे तो कितना मिल जाएगा, आठ, तो यहाँ दो यहाँ एक। इसी तरह तीन का पहाड़ा हम दो बार पढ़ेंगे तो कितना मिल जाएगा, छः, तो यहाँ दो यहाँ एक। इसी तरह सात को सात से काट देंगे तो यहाँ एक और यहाँ एक। अब इतना हम सब जानते हैं, एक का गुणा किसी भी संख्या में करेंगे तो एक ही मिलेगा, तो ऊपर कितना बचेगा दो और नीचे कितना बचेगा दो। दो को दो से काट देंगे तो कितना एक मिल जाएगा। तो इस भिन्न का जो सॉल्यूशन है, ये जो बड़ी भिन्न हमें दी हुई थी, भिन्नों का हमें गुणा करना था, तो इसका सॉल्यूशन कितना मिल गया, इसका आंसर हमें मिल गया वन। तो आप जो है सीधा सा आपको यदि भिन्नों का गुणा करना या काटना है एग्ज़ाम में तो बिल्कुल आसान तरीका है। आप अंश का अंश से गुणा करेंगे, हर का हर से गुणा करेंगे और काटेंगे कैसे, अंश को हर से। चलिए एक और क्वेश्चन मैं आपको करा देता हूँ। ये दिया हुआ है one by three into three by seven into four by nine. तो हम इसको लिख लेते हैं one by three, three by seven, four by nine. तीन से तीन को काट देंगे हम और अब यहाँ देख लेते हैं कुछ और कट रहा हो तो चार नौ सात ये ऐसी संख्याएँ हैं, एक दूसरे से कोई संख्या नहीं कट रही है। न चार को हम सात से काट सकते हैं, न चार को हम नौ से काट सकते हैं। तो हम इनका गुणा कर लेते हैं, कितना मिल जाएगा, एक का गुणा चार से करेंगे तो चार मिल जाएगा और सात का गुणा नौ से करेंगे तो कितना मिल जाएगा, तिरसठ। तो यही इस भिन्न का क्या हो जाएगा हमारा, अब ये कट नहीं रहा है तो यही इस भिन्न का क्या हो जाएगा हमारा, सरलतम रूप हो जाएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। मेरे हिसाब से ये वीडियो देखने के बाद आपके सारे डाउट जो भिन्नों को गुणा करने और काटने के बारे में होते हैं, सारों का जो है आंसर मिल गया होगा। यदि कोई क्वेश्चन ऐसा है जो आपको समझ में नहीं आ रहा है भिन्न का, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं, मैं उसका निश्चित ही आपको रिप्लाई दूंगा। तब तक के लिए thanks for watching, और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें।